नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत Gadget Gyan से आप सभी का स्वागत करते हैं एक और नए फ्रेश वीडियो में। तो अगर beautiful confusion बोला जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं होगी। जी हाँ, beautiful confusion है between OnePlus Nord 2 and Poco F3 GT। तो यहाँ पे सारे कंफ्यूजन को हम दूर करने वाले हैं और ऑनेस्टी के साथ आपको यहाँ पे इन डिटेल्ड चीजों के बारे में बात करेंगे हम और आपको बताएंगे कि यहाँ पर सारी चीजों में आपको क्या मिलता है, कैसे मिलता है, क्या नहीं है, इन सारी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए, और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पे अगर नया है तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसी मजेदार वीडियोस ऑनेस्टी के साथ आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहां पर OnePlus Nord 2 versus Poco F3 GT का beautiful confusion, और इस कंफ्यूजन को हम लोग दूर करते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे OnePlus Nord 2 के बारे में, डिजाइन के बारे में बात करते हैं और Poco F3 GT के डिजाइन के बारे में। तो दोनों के डिजाइन्स में अगर हम बात करें तो OnePlus Nord 2 में कुछ भी ऐसा नहीं है डिजाइन में जिसके बारे में यहां पर ज्यादातर बात की जाए, क्योंकि OnePlus Nord इसके पहले जो आया था उसके कंपैरेटिवली अगर हम देखते हैं तो सिर्फ कैमरा मॉड्यूल में थोड़े बहुत चेंजेस और यहाँ पे बैक में जो डिजाइन है, डिजाइन तो कुछ है नहीं, प्लेन सॉलिड सा कलर है, कलर को थोड़ा सा यहाँ पे चेंज OnePlus Nord 2 के अंदर कर दिया गया है। साइड फ्रेम्स यहाँ पे प्लास्टिक के दिखते हैं और ये कैमरा मॉड्यूल जो आपको OnePlus Nord 2 में मिलता है यही वाले Realme ने भी कॉपी किए हैं और Oppo के भी फोन्स में आपको ऐसे मॉड्यूल्स देखने को मिल जाते हैं। कैमरा बम्प थोड़ा बाहर लगता है। वहीं अगर हम बात करेंगे Poco F3 GT को लेकर के, तो Poco F3 GT no doubt यहाँ पे आपको रिफ्रेशिंग लुक देता है और डिजाइन देता है, जो कि मैं पहले भी बोला था कि डिजाइन के बारे में जितनी बातें की जाए उतनी कम होगी Poco F3 GT को लेकर के। तो Poco F3 GT में अगर आप बैक पैनल देखिएगा तो फिर यहाँ पे AG glass मिलता है, फ्रॉस्टेड ग्लास है। आप कैमरा मॉड्यूल से लेकर के आप पीछे साइड फ्रेम्स तक अगर सारी चीजें देखें तो हर चीज साइड फ्रेम कंप्लीट मेटल है, फ्रॉस्टेड ग्लास है, मैट फिनिश के साथ है। कैमरा मॉड्यूल अगर आप देखते हैं तो OnePlus Nord 2 के कंपैरिजन में Poco F3 GT का कैमरा मॉड्यूल भी ज्यादा बाहर नहीं निकला हुआ है, बहुत ही मिनिमल है, बहुत ही अच्छी तरीके से है। इसमें आपको साइड फ्रेम्स मेटल के मिल जाते हैं, काफी अच्छा रिफ्रेशिंग लुक है। इन हैंड जब आप इसे लेंगे तो नो डाउट किसी भी एंगल से आपको नहीं लगेगा कि आपने भाई 25 या तीस हजार रुपए तक का फोन हाथ में लिया है। बिल्ड एंड डिजाइन इतनी अच्छी और इतनी तगड़ी यहां पर पोको ने ला करके दी है Poco F3 GT के अंदर। तो डिजाइन और बैक फिनिश और अगर हम बात करेंगे ओवरऑल डिजाइन तो Poco F3 GT यहाँ पे क्लियर विनर है in comparison to OnePlus Nord 2।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर प्राइसिंग को लेकर के। तो पोको यहाँ पर poco F3 GT यहाँ पर पच्चीस हजार से शुरू होता है और मतलब इफेक्टिव प्राइस हो जाता है कुछ डिस्काउंट्स वगैरह लगा करके। कुछ सत्ताईस हजार के आसपास यहाँ पर twenty triple nine OnePlus Nord two बोलती है, लेकिन आपको पता है कि बेस वेरिएंट्स इनके कभी भी अवेलेबल होते ही नहीं है। तो oneplus nord 2 का इफेक्टिव प्राइस आप तीस हजार ही पकड़ के चलो, क्योंकि उसके नीचे ये फोन आपको नहीं मिलने वाला है। इनका एक मार्केटिंग गिमिक हमेशा रहा है कि जो बेस वेरिएंट होता है उसको अनअवेलेबल कर देते हैं और बाकी प्राइसिंग ऊपर नीचे होते रहती है। तो आप देख लेना कि एग्जैक्टली क्या है, बट जो बेस वेरिएंट है oneplus nord 2 का वो नहीं अवेलेबल रहता है। लेकिन वहीं पोको में आपको poco F3 GT इसका बेस वेरिएंट भी अवेलेबल है, जो कि एक थम्स अप है इसको लेकर के। तो अवेलेबिलिटी एक बहुत बड़ी कंसर्न होती है, मार्केटिंग गिमिक होता है, जो कि वन प्लस यहाँ पे नॉर्ड के समय में भी किया था और nord 2 में भी कर रहा है। तो ये एक बहुत ही गंदा सा मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है वन प्लस का। आप इससे कितने सहमत हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब बात कर लेते हैं कुछ स्पेक्स के बारे में फटाफट इन डिटेल एक ब्रीफिंग ले लेते हैं। तो यह दोनों भी फोन्स में आपको ट्रिपल कैमरा मिलता है, जहां पे आपको वन प्लस नॉर्ड में मिलता है, यहां पर nord 2 के अंदर 50 plus eight plus two megapixel, front में 32 मेगापिक्सल। Poco F3 GT में आपको मिलता है यहाँ पे 64 plus eight plus two megapixel, 16 megapixel का फ्रंट कैमरा। यहाँ पे मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 का जो कि 600, 6 नैनोमीटर पे बना है चिपसेट, दोनों ही फोन्स के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। वहीं अगर बात करेंगे तो फिर 67 वॉट का चार्जर आपको OnePlus, Poco F3 GT में और 65 वॉट का चार्जर आपको oneplus nord 2 में मिल जाता है। दोनों ही डिवाइसेस में 3.5 mm जैक मिसिंग है। जो एक प्लस पॉइंट है poco F3 GT के साथ वो है कि यहाँ पे 2 वाट आपको ज्यादा मिलता है, बैटरी भी बड़ी मिलती है पांच हजार पैंसठ एम एच की। OnePlus Nord 2 के अंदर चार हजार पांच सौ एम एच की बैटरी मिलती है और यहाँ poco F3 GT के अंदर आपको 3 माइक मिलते हैं, तो नॉइस कैंसिलेशन बहुत ही जबरदस्त यहाँ पे काम करने वाला है, जो कि oneplus nord 2 के अंदर नहीं मिलता है। oneplus nord 2 के अंदर आपको OIS दिया गया है, वहीं poco F3 GT के अंदर OIS नहीं है। तो poco F3 GT के अंदर आपको OIS नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर EIS दिया गया है। ऑलमोस्ट मुझे थोड़े बहुत डिफरेंस लगे OIS और EIS में, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। यहाँ पे दोनों में किसी तरह का मेमोरी एक्सपांशन आपको नहीं मिलता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ IR blaster आपको poco F3 GT में मिलता है, जो कि oneplus nord 2 के अंदर नहीं मिलता है। oneplus nord 2 में आपको NFC मिलता है, लेकिन मेरा फिर से वही चीज कहना है कि NFC आप में से कितने सारे लोग इस्तेमाल करते हैं वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि NFC enabled devices भी होना जरूरी होता है, तभी NFC का काम है। कुछ चीजों में मुझे समझ में आता है। ऑक्सीजन OS आपको मिलता है oneplus nord 2 के अंदर और MIUI 12.5 मिलता है आपको पोको के अंदर। लेकिन ऑक्सीजन OS के बारे में भी बात करेंगे, ये तो मोटी मोटी यहाँ पर स्पेक्स हो गए। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर डिस्प्ले को लेकर के। तो डिस्प्ले आपको मिलता है oneplus nord 2 में, यहाँ पे मिलता है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। और यहाँ पे आपको जो मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस जो मैंने देखा है, मैंने आपको पहले भी बताया था, 1000 निट्स तक मैंने देखे हुए हैं। और वहीं अगर मैं बात करूं 120 हर्ट्ज आपको नहीं मिलता है oneplus nord 2 के अंदर, सिर्फ 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। poco F3 GT के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का यहाँ पर रिफ्रेश रेट के साथ 480 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट, और 1200 निट्स तक यहाँ पे इसकी ब्राइटनेस जाती है, जो कि काफी कमाल का है। व्यूइंग एक्सपीरियंस काफी जबरदस्त रहने वाला है। एच डी आर टेन दोनों के ही अंदर सपोर्टेड है, तो डिवाइस में डिस्प्ले में किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। फ्लूइड एमोलेड यहाँ पे OnePlus Nord 2 के अंदर बोला गया है, लेकिन रियलिटी हमें पता है कि फ्लूइड एमोलेड किसी और ही लेवल का यहाँ पे एक्सपीरियंस होता है, जो कि nord 2 के अंदर नहीं है। अगर फ्लूइड एमोलेड का एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो OnePlus के ही 9 सीरीज में जाइए, आपको पता चल जाएगा कि फ्लूइड एमोलेड किसे कहते हैं। तो poco f3 gt यहाँ पर डिस्प्ले के मामले में अगर मैं बात करूं तो आगे निकल करके आता है। 120 हर्ट्ज यहाँ पे रिफ्रेश रेट, 480 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, HDR10 दोनों के अंदर आपको वाइड वाइन एल वन का सर्टिफिकेशन ये सारी मिल जाती है, लेकिन फिर भी यहाँ पे डिस्प्ले के मामले में poco f3 gt आगे निकल जाता है। अब बात कर लेते हैं कैमरा को लेकर के। तो कैमरा जो यहाँ पर सबसे चीज है बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है। कैमरा में मैं बहुत ही ऑनेस्टी के साथ यहाँ पे बात करूंगा, OnePlus Nord 2 के साथ अगर मैं कंपेयर करूं poco f3 gt को, तो poco f3 gt यहाँ पर कैमरा में आपको अच्छे इमेजेस ला करके देता है, काफी अच्छे इमेजेस। OnePlus Nord 2 में जो मुझे लगा यहाँ पे वर्स्ट तरह के आपको इमेजेस मिलते हैं, ये रियलिटी है, आपको कोई बताए चाहे नहीं बताए, सिर्फ OnePlus का लोगो लग जाने से ऐसा नहीं होता है कि कोई भी चीज अच्छी हो जाती है। इसलिए मैंने बोला कि बहुत ही beautiful confusion है ये दोस्तों। और उम्मीद करता हूं अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक तो एक कर दीजिए, क्योंकि बहुत मोटिवेशन मिलता है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो beautiful confusion ये है कि नंबर गेम्स का ये खेल है, तो यहाँ poco f3 gt आपको एक अच्छा कैमरा में इमेजेस निकाल करके देगा, जो कि OnePlus Nord 2 के अंदर आपको थोड़े बहुत वॉश्ड लगते हैं। फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल दिया गया है OnePlus Nord 2 के अंदर, लेकिन poco f3 gt 16 megapixel में ही आपको अच्छे इमेजेस ला करके देता है। ये रियलिटी है। ये भले ही आप कितने भी वीडियोस कहीं पर भी यूट्यूब पे देख लो, OnePlus Nord 2 के सभी लोग कैमरा के गुण गा रहे हैं, लेकिन रियलिटी ये है कि जब poco f3 gt के साथ इसको आप कंपेयर करते हैं, मैं ऐसा भी नहीं कह रहा हूं कि बेकार है OnePlus Nord 2 का कैमरा, लेकिन poco f3 gt के साथ जब कंपेयर किया जाता है तो poco f3 gt यहाँ पे क्लियर विनर है। बैटरी सेगमेंट में बात कर लेते हैं तो बैटरी सेगमेंट में भी यहाँ पर पांच हजार पैंसठ एम एच की बैटरी आपको मिलती है poco f3 gt के अंदर, जो कि एक प्लस पॉइंट है। 67 वॉट चार्जर के साथ क्विक चार्ज 3.0 है। वहीं OnePlus Nord 2 की बात करें तो यहाँ पे चार हजार पांच सौ एम एच की बैटरी मिलती है आपको, और यहाँ पे 65 वॉट का चार्जर। तो बैटरी में भी मैं बोलूंगा कि OnePlus Nord से फार बेटर है poco f3 gt। Poco f3 gt में आपको जो यहाँ पर OS मिलता है वो मिलता है MIUI 12.5। लैग फ्री है, स्मूथ है, काफी बेटर है पहले से in comparison to MIUI 12। यहाँ पे ज्यादा ब्लोटवेयर्स नहीं है, ब्लोटवेयर्स मतलब है लेकिन वैसा नहीं है कि भाई एकदम परेशान हो जाओगे, इरिटेट हो जाओगे आप। नोटिफिकेशंस फालतू के नहीं आते हैं, बहुत ही लिमिटेड है। मैंने तो अभी तक नहीं देखे हैं, जब से मैंने फोन इस्तेमाल करना शुरू किया तब से मैंने अभी तक कोई भी फालतू के एडवर्टीजमेंट्स या फिर यहाँ पे नोटिफिकेशंस मैंने नहीं देखे हैं। OnePlus Nord 2 की अगर हम बात करें तो कहा तो जा रहा है कि ऑक्सीजन OS 11.3 है, कोइंसिडेंस भी है कि कलर OS भी 11.3 वर्जन पे ही चल रहा है। और टेक्निकली अगर मैं बात करूं तो फिर अगर Oppo Reno 6 Pro अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके साथ जब आप कंपेयर कीजिएगा OnePlus Nord 2 को, तो शायद आप यहां पे बेयरली कुछ डिफरेंस मॉनिटर कर पाएंगे कि भाई ऑक्सीजन ओएस और कलर ओएस में डिफरेंस क्या है। तो धीरे धीरे ये मैं बोल सकता हूं कि ऑक्सीजन यहाँ पे धीरे धीरे अब कलरफुल हो रहा है। जी हाँ, ऑक्सीजन को अब यहाँ पे कलरफुल किया जा रहा है और शायद आने वाले टाइम पे आपको यहाँ पर ऑक्सीजन ओएस ना मिले और कलर ओएस ही आपको अंदर देखने को मिलेगा वन प्लस के डिवाइसेस में। वहीं MIUI 12.5 के अंदर ढेरों कस्टमाइजेशंस आपको मिल जाते हैं, चाहे एओडी से लेकर के नोटिफिकेशन लाइट तक जो कैमरा में आपको मिलता है। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि ये बहुत ही शानदार लगता है दिखने में, जो कि आपको OnePlus Nord 2 के अंदर नहीं मिलने वाला है। सॉफ्टवेयर में मैं यहाँ पे बोलूंगा कि अपनी अपनी चॉइस है, आप अगर ऑक्सीजन ओएस को पसंद करते हैं तो ऑक्सीजन ओएस, अगर MIUI 12 पसंद है तो MIUI 12। यहाँ पे कुछ सेंसर्स के बारे में बात कर लेते हैं। दोनों ही फोन के अंदर सारे सेंसर्स मिल जाते हैं। अब वापस से मैं बोलूंगा कि एक ऐसी चॉइस है जो मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ना चाहूंगा, आपको साइड माउंटेड पसंद है या फिर इन डिस्प्ले पसंद है, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये अपनी अपनी चॉइस होती है, ये मैं एक फ्लॉज नहीं बोलूंगा। हाँ, ये फीचर अगर मिसिंग होती तो हम फ्लॉज बोल सकते थे। Poco F3 GT में आपको कुछ और एड ऑन चीजें मिलती है, जैसे कि आपको साइड में ट्रिगर्स मिल जाते हैं जिसको आप यहां पर अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जब जरूरत हो खेलने का तब आप खेल सकते हैं ट्रिगर्स के साथ। काफी अच्छा रिस्पॉन्सिव है और बहुत ही जबरदस्त है। अब एक मैं बात कर लूं, बहुत सारे लोगों के मन में ये बैठा हुआ है कि भाई Poco F3 GT क्या गेमिंग फोन ही है, एक नॉर्मल इंसान यूज नहीं कर सकता है? जी हाँ, बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। जब गेम खेलना हो तो ट्रिगर लग जाने से ऐसा नहीं होता कि वो गेमिंग फोन ही हो गया। हाँ, गेम पे ज्यादा फोकस किया गया है, इसका मतलब ये नहीं कि कैमरा खराब है, इसलिए मैं सारी चीजें यहां पर आपसे खुल करके बात कर रहा हूं। एक नॉर्मल यूजर भी Poco F3 GT इस्तेमाल कर सकता है अगर आप गेम नहीं भी खेलते हैं तो। इसकी सबसे अच्छी चीज है कि इसके ट्रिगर्स हिडन हो जाते हैं, स्विच की मदद से आप यहाँ पे ट्रिगर्स को हाइड कर सकते हैं और ये अच्छे से छुप जाता है। किसी भी तरह का आपको ऐसा ऑकवर्डनेस फील नहीं होगा कि भाई हाथ में लिए हैं ट्रिगर्स बाद में बहुत चार पांच छह बटन दिख रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ही अच्छी तरीके से इसे यहाँ पर बैलेंस करके रखा गया है। तो ये चीज मैं बोलूंगा कि कोई एक नॉर्मल यूजर जो गेम नहीं भी खेलता है वो भी Poco F3 GT को यहाँ पे कंसीडर कर सकता है। Poco F3 GT यहाँ पर काफी बढ़िया है गेमर्स के लिए भी और दूसरे लोगों के लिए भी। अब जो OnePlus Nord 2 के कंपैरिजन में अगर मैं बात करूं, जो अच्छी अच्छी चीजें आपको Poco F3 GT के अंदर मिलती है वो है कि दोनों के अंदर तो आपको UFS 3.1 तो मिल जाता है, लेकिन डुअल चैनल यहां पर आपको मिलता है Poco F3 GT के अंदर। तो UFS 3.1 होने के बावजूद भी यहां पर Poco F3 GT clear winner है, क्योंकि यहाँ पे रीड और राइट की स्पीड जो है वो फार बेटर है in comparison to OnePlus Nord 2। और गेमिंग में भी तो यहां पर आपको मजा आने ही वाला है, क्योंकि इसके अंदर आपको लिक्विड वेपर कूलिंग सिस्टम मिलता है जो कि OnePlus Nord 2 के अंदर नहीं मिलता है, जिसकी वजह से Poco F3 GT यहाँ पे जल्दी हीट नहीं होगा और टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। और ये रियलिटी है कि आप गेम खेलिएगा तो यहाँ पे लिटरली Poco F3 GT आपके फोन के टेम्परेचर को मेंटेन रखता है, जो कि एक प्लस पॉइंट है। Poco F3 GT में बहुत ऐसी सारी चीजें हैं जो इस फोन को OnePlus Nord 2 से बेहतर बनाता है बहुत सारे मायनों में। ओवरऑल ये मेरी तरफ से एक ऑनेस्ट ओपिनियन नहीं बोलूंगा, ऑनेस्ट फीडबैक जो मैं कंप्लीटली अपनी तरफ से आपके लिए लेकर के आया हूं, क्योंकि यहां पे सारी चीजों को अगर मैं देखूं तो आपको रीड एंड राइट स्टोरेज यहां पर बेहतर मिलता है। एक और चीज मैं बताना चाहूंगा कि दोनों के अंदर ही मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 का चिपसेट तो मिलता है, लेकिन यहाँ पे antutu score हो चाहे गीकबेंच स्कोर हो, हर चीज में यहाँ पर Poco F3 GT बेहतर निकल करके आता है स्कोरिंग के मामले में। तो इस चीज का भी आप ध्यान रखिएगा अगर स्कोर या नंबर्स में आप बिलीव करते हैं तो। तो यहाँ पे मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 यहाँ पे बेहतर परफॉर्म करता है poco F3 GT के अंदर। यहाँ पे आपको UFS 3.1 storage मिलता है जिसके अंदर डुअल चैनल एक्सेलरेशन है। यहाँ पर आपको IR blaster मिलता है Poco F3 GT के अंदर। यहाँ पर आपको तीन एक्सटर्नल माइक्स मिलते हैं जो कि नॉइस कैंसिलेशन बहुत ही तगड़ा करने वाले हैं। यहाँ पे आपको मिलता है 67 वॉट का चार्जर प्लस यहाँ पे पांच हजार पैंसठ एम एच की बैटरी मिलती है। लैग फ्री यूजर आपको एक्सपीरियंस मिलता है, no doubt OnePlus Nord 2 के अंदर भी आपको लैग फ्री ही मिलता है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैमरा आपको बेहतर मिलता है, जी हाँ कैमरा आपको बेहतर मिलता है OnePlus Nord 2 के कंपैरिजन में। और गेमिंग में तो ये बीस्ट है ही वेपर कूलिंग वगैरह के साथ। तो ऐसे एक दो नहीं, करीबन 9 से 10 ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि Poco F3 GT को फार बेटर बनाता है OnePlus Nord 2 के सामने। ओवरऑल ये मेरी तरफ से एक ऑनेस्ट फीडबैक रहा आप लोगों के लिए। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और दोस्तों यार लाइक कर दिया करो वीडियो को, शेयर भी किया करो। आप लोग शेयर नहीं करते यार, बहुत मेहनत लगती है वीडियोस के पीछे, और फिर आप लोग बोलते हैं यार व्यूज नहीं आते हैं, कमेंट्स नहीं आते हैं। बाकी प्लीज आपकी मोटिवेशंस की बहुत ज्यादा जरूरत है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल पर बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसी मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।